नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्टार मिस्कू न्यूज़ में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की। दोस्तों, इस भर्ती के बारे में बहुत समय से सभी यूट्यूबर्स द्वारा एक न्यूज़ फैलाई जा रही है कि ये भर्ती रद्द होगी। तो दोस्तों, मैं आप सभी को ये बात बताना चाहता हूँ, ये भर्ती बिल्कुल भी रद्द नहीं होगी। जी हाँ, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट मेरे पास न्यूज़ है कि ये भर्ती रद्द नहीं होगी और रद्द नहीं होनी भी चाहिए। क्यों? क्योंकि इस एग्ज़ाम में बहुत बड़ी संख्या में ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने अपनी ईमानदारी और मेहनत से इस परीक्षा को दिया है और वो पास भी हुए हैं। देखिए, नकल वाले कुछ बच्चों को छोड़कर बाकी सभी बच्चे इसमें अपनी मेहनत से बैठे हैं और केवल कुछ बच्चों की वजह से, उन नकल वाले बच्चों की वजह से उन सभी मेहनत करने वाले बच्चों को नुकसान हो, ये तो सही बात नहीं है ना। इसीलिए जांच में जितने भी नकल वाले बच्चे हैं उन सभी को पकड़ा जा रहा है और उनको पकड़कर सभी को एग्ज़ाम से बाहर किया जाएगा। इसलिए देखिए, मैं ये कहना चाहता हूँ कि मेहनत करने वाले बच्चों के साथ नाइंसाफ़ी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए जिन्होंने अपनी मेहनत से एग्ज़ाम दिया है। लेकिन हाँ, इतना मैं कह सकता हूँ, कुछ बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने पैसे देकर इस एग्ज़ाम को पास किया है, लेकिन जांच पूरी होने तक उन्हें एग्ज़ाम से बाहर किया जाएगा। ये बिल्कुल सही न्यूज़ है। और हाँ, ये बता दूँ मैं आपको, ये भर्ती बिल्कुल भी रद्द नहीं होगी। जिन्होंने अपनी मेहनत से एग्ज़ाम दिया है वो बिल्कुल बेफिक्र रहें, उन्हें चिंता करने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि उनके साथ सरकार नाइंसाफ़ी नहीं कर सकती, जो इतने समय से इस रिज़ल्ट का इंतज़ार कर रहे थे और ये भर्ती बहुत टाइम से कोर्ट में फंसी हुई थी। इसलिए कहते हैं ना, सांच को आँच नहीं होती। जिन्होंने अपनी मेहनत से एग्ज़ाम दिया है उनको घबराने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। तो दोस्तों, आज के लिए यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।